दोस्तों एक संध मस्त राम बाबाजी थे और वो मस्त राम बाबाजी के पास एक शिश्य आता है और वो शिश्य उनसे पूछता है कि बाबाजी आप मुझे ये बता है कि भगवान हमसे क्या चाहते हैं? इस पर मस्तराम बाबाजी ने बुला, हे मेरे प्रियशिश, भगवान हमसे हमारे प्रान चाहते हैं, येस दोस्तों, उन्होंने ये बुला कि हे मेरे प्रियशिश, भगवान हमसे हमारा प्रान चाहते हैं, अब बात आती है, भगवान हमारे प्रानों को ले करके क्या करेंगे जब हमारे प्राण ही नहीं रहेंगे तो भगवान को इससे क्या हमसे क्या लाव प्राप्त होगा हमारे मन में यह प्रश्ण आ सकता है दोस्तो भगवान हमसे हमारा प्राण चाहते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आपको अपनी प्राण को छोड़ देना है और आपको मर जाना अब अपनी प्राण शक्ति का दा एंड कर देना है, इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है, इसका मतलब दोस्तों यह है, कि भगवान हमसे बहुत प्रेम करते हैं, हमारे जो भी परिजन हमारे आसपास हैं, जो भी हमारे दोस्त और मित्र हमारे आसपास हैं, जो भी रिलेशन्स हम चाहते हैं क्योंकि हर एक इंसान ज Wouldn'tANS करता है वह आपकत पूरा इंस्षेम्द है और जो भी हमारे इस दुनिया में आने के बाद होती है उनके साथ जो भी हमारा संबंध है अब दोस्तों इस पे जो है थोड़ा सा और प्रसंग डालते हुए उस स्वामी जी ने बोला कि भगवान हमसे हमारा प्राण चाहते हैं इसका मतलब यह है कि जो भी कारे हम रोज मर्रा के जीवन में कर तो उस कारे को भी आप इस प्रकार से करें कि आप भगवान के मंदर में सफाई कर रहे हैं अगर आप अपने आपको स्वक्ष कर रहे हैं या आप नए कपड़े पहन रहे हैं या आप अच्छे कपड़े पढ़े तो उस समय भी आप इस प्रकार से अपने आपको ट्रीट कर कि आप भगवान को वो कपड़े पहना रहे हैं या आप भगवान की सेवा कर रहे हैं मतलब जिस किसी की भी हम सेवा कर रहे हैं जिस किसी के टुवर्ड हम चाहे जो कारे अपने हाथ में ले रहे उस कारे में हमें इश्वरत्व को देखना है और हमें यह समझना है कि इश्वर थो हम इसको पुरन रूप से और अच्छे तरीके से अब दोस्तो इसका ताथ पर एक और आता है वो यह आता है कि जब रहे कि अगर चारा रही है या अपने बच्चों को खिला रही है, या वो अपने पती के लिए भूजन बना रही है तो उस समय उन Juda जो समरपड होना चाहिए, उनके कारियों में वह इस प्रकार से होना चाहिए कि वह इश्वर की सेवा कर रही है, इश्वर के परिवार के लोगों की, और जब यह भावन हमारे अंदर आ जाएगी तो काम काम नहीं रहेगा दोस्तों वह एक बहुत ही मैं बोलूगी कि बहुत ही व्रिहद सोर्स हो जाएगा हमें जीवन को एंज्वाइ करने का और हर एक चीज में मीनिंग्स को निकाल लेने का दोस्तों अगर आप जॉब करते हैं कहीं पर आप नौ कारी के लिए निमित्त बनाया है और अब आप उस कारे में अपना 100% नहीं माइडिया फ्रेंट्स आप अपना 1000% देंगे दूसरी बात आती है अगर आप एक businessman है एक entrepreneur है तो आपको अपने business को ऐसे लेना है और आपको अपने employees को अपने customer को इस प्रकार से deal करना है जैसे की आ आपको इश्वर नहीं इन लोगों को आपके पास भेजा हुआ है संभालने के लिए और इनको best to best services प्रदान करने के लिए आपका best देने के लिए तो आप अपना best इन लोगों को दो अब देखिए दोस्तों जब आप घर पर आते हैं तो जब आप आराम भी करते हैं तो आप बस देख रेक करने के लिए ही अपने आपको निमित्तमाने आप इस सरीर को बहुत सीरियसली किसी और सेंस में ना ले नहीं लेंगे तो आपके लिए जीवन आसान रहेगा ठीक है अब मित्रो एक बात और आती है कि अगर विद्यारती है तो वो क्या करेगा दोस्तों अगर विद्यारती है स्टूडेंटस है तो उसको क्या करना है उसको अपने पढ़ cider को पढ़ाईक को और अपने माता-पिता की आगया को अपने से बड़े और गुरुजनों की आगया को इस प्रकार से लेनी है जैसे इश्वर ने उनको इस कारिक के लिए निमित्त किया और जब हम अपने प्राणों को इश्वर की चरोडों में लगाएंगे तो जीवन हमारे लिए बहुत ही आसान और सहज हो जाएगा दोस्तों मुझे तो हर एक चीज में ब्रह्मांड के हर एक चीज में आध्यात में दिखता है और हर संसार में भी मुझे पुरर रूप से आध्यात में दिखता है क्योंकि मैं नहीं मानती कि आध्यात में जो है वह बस हिमाले और कंदराओं के लिए बना हुआ है आध्यात में जो है बस हिमाले के योगियों के लिए बना हुआ है क्योंकि आप देखेंगे आज प्राडी भी एक बहुत सारे ऐसे जीव जनतु हैं जो कि वो बुलते नहीं है हमारी तरफ उनके पास सोचने की छमता नहीं है फिर भी वो अपने व्यावहारिक जीवन में अपनों के लिए स्टैंड करते हैं वो बॉट्स हो या एनिमल्स हो उन चयतना में अस्तर में हता है तो यहां पर हमने क्या समझा है और हमारे प्राणों का मतलब है नो में किसी भी कारे को कब कर पाते हैं। जबकि हमारे प्राण चलते हैं क्योंकि जैसे हमारा प्राण शितिल हो जाता है दोस्तों हमारा नाम भी खतम हो जाता है और हम एक बॉड़ी हो जाते हैं और फिर हमारे घरवाले बोलते हैं बॉड़ी को उतारो बॉड़ी को लिटाओ बॉड़ी को बाहर ले चलो बॉड़ी क जलाओ, बॉडी का दाउस अंसकार करो, हम बॉडी बन जाते हैं, मतला हमप हमारा नाम भी नहीं रह जाता है, हम बॉडी बन जाते है, हमारा रिष्टा भी तुरण episode स्विकार करना है, मेरा कहना यह है, कि देखे प्राण क्या है प्राण वह सोर्स है यह एक श्रोत है जो की हमारे शरीर को आत्मा से जोड़े रखती है दोस्तों प्राण या श्वास वह डोर है जो हमारे शरीर को आत्मा से जोड़े रखती है there was some problem in my words so remember my difference प्राण वह डोर है या प्राण या श्वांस को हो आप श्वांस वह डोर है जो हमारे आत्मा को शरीर से जोड़े रखती है तो इन प्राणों को जब इश्वर में समर्पित कर दोगे तो आपकी आत्मा जो है वो इश्वर में अविकिन हो जाएगी और जब आत्मा इश्वर में अविकिन हो जाएगी तो आपको सच्चत आनंद की प्राप्ती होगी और आपको वो सच्चा आनंद, सच्चा सुक जिसकी आप तलास कर रहे हो जन्म जन्मांतरों से वो आपको मिलेगा और जीवन आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद हो जाएगा तो दोस्तों ये उस संत का जो आंसर था कि भगवान हमारे प्राण चाहते हैं उसको मैंने इस प्रकार से समझा और मेरे मन में ये धारणा थे कि मैं आपको इससे शेयर करूँ शायद आपको भी अच्छा लगेगा तो दोस्तों जिसीस को आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तुम जो बोलो में वो करूँगा तुम्हारे उपर सब कुछ ने अच्छावर तो मैं बोलती हूँ एक बार आप इश्वर को ये बोल कर देखिए आप जो बोले में वो करूँगी आपके ऊपर सब कुछ ने अच्छावर मेरा तन्मंधन और आइम जस्ट सरिंडरिंग यू माई लॉट और दोस्तों इश्वर ने जिस कारे के लिए हमें ने मित्त किया है उस कारे को 100% अपने प्रेजन्स के साथ में और 100% अवरनेस के साथ में करना है जिससे कि हम इश्वर द्वरत दिये गए इस समय का पुर्ण रूप से सदुपयोग कर सके और अपने जीवन को अपने उदेश के लिए निर्देशित कर सके तो धन्यवाद मुझे आशा और उमीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज आप अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करें और मेरे चानल, आप अपने दोस्तों से रिक्वेस्ट करें मेरे चानल को सब्सक्राइब करने के लिए और आप मेरे वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करें धन्यवाद, बेल आइकॉन को जरूर से अन रखें जिससे की आपको मेरे नेक्स वीडियो की नोटिफिकेशन बहुत ही जल्दी पहुँच जाए धन्यवाद, फिर से मिलते हैं नए वीडियो में